एवरीवन, मैं महेंद्र पांडे आप लोगों का अपने YouTube channel kcitallyspecialist में एक बार फिर से हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। मैं आशा करता हूं कि आप लोग स्वस्थ होंगे। गाइस, जैसा कि आप लोगों को मालूम है, हमारे इस YouTube channel पर computer के फ्री कोर्सेज प्रोवाइड कराए जाते हैं। इस पर आपको कई टाइप के computer कोर्सेज मिल रहे हैं, चाहे वो बेसिक से रिलेटेड हो, एमएस ऑफिस से रिलेटेड हो, लैंग्वेज से रिलेटेड हो, और बेसिकली ये टैली के लिए ही स्पेशली चैनल है। तो इस पर टैली का Complete Course अवेलेबल है। टैली आपका जो tallyerp9 है उसके लेटेस्ट वर्जन के साथ Complete Course इस पर अवेलेबल है, जिसको आप स्टेप बाय स्टेप पढ़ाई कर सकते हैं। तो आज मैं आप लोगों के लिए जानकारी लेके आया हूं कि इस चैनल के माध्यम से आपको Tally Prime की कंप्लीट वीडियोस मिलने वाली हैं, जो कि स्टेप बाय स्टेप मिलेगा आपको। जैसे आप किसी इंस्टीट्यूशन में स्टेप बाय स्टेप पढ़ाई करते हैं, उसी तरीके से आपको complete course beginner to advance आपको इस पर मिलने जा रहा है, जिसमें मैंने लास्ट वीडियो अपनी कम Tally Prime का जो शॉर्टकट होता है, कंप्लीट शॉर्टकट्स मैंने उसमें डाले थे, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट शॉर्टकट थे गाइस। तो इस चैनल पर आप लोगों को आज से आपका Tally Prime का स्टेप बाय स्टेप वीडियोस मिलेगा, जो आपके लिए खासा इंपॉर्टेंट होगा। और हम इसमें बहुत ही बेसिक से स्टार्ट करेंगे। टैली के बारे में हम एक बार आपको इसमें बताएंगे, Tally Prime के विंडो के बारे में बताएंगे, पार्ट ऑफ विंडो क्या होता है, उसमें मेन्यूज क्या होते हैं, कहाँ से किस मेन्यू को हम क्या कहते हैं, उसका क्या यूजेस है, वो कंप्लीट इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं। तो ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने जा रहा है आपके लिए, और इसी के साथ स्टेप बाय स्टेप वीडियोस आपको मिलती रहेंगी, जिससे आप Tally Prime फ्री में पढ़ सकते हैं। उसके लिए कोई भी आपको कॉस्ट चार्ज नहीं देना होगा। गाइस, बस आपसे एक रिक्वेस्ट है कि यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मेरी वीडियोस अच्छी लगती हो तो आप उसे लाइक जरूर करें और अपने फ्रेंड्स के पास इसे शेयर करें, जिससे कि उनको भी ये फ्री क्लासेस मिल सके। और किसी भी इंस्टीट्यूट में अगर वो नहीं जा सकते हैं तो सेल्फ वो वीडियोस के माध्यम से कंप्लीट टैली का नॉलेज हो पाए उन्हें, जिससे वो कहीं किसी कंपनी में एज ए अकाउंटेंट जॉब कर सके। क्योंकि टैली एक मोस्ट इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है, जो कि किसी भी small size and medium size business को कम, बिजनेस के अकाउंट को कंप्लीट मैनेज करता है। इसमें वो सारे काम किए जा सकते हैं जो अकाउंट सेक्शन से जुड़े होते हैं। यहाँ तक आप कह सकते हैं कंप्लीट टैक्सेशन का काम, GST related total work, TDS, TCS के काम, पेरोल कंप्लीटली मैनेज किया जाता है। इस तरह से एक मीडियम और स्मॉल साइज के बिजनेस को बहुत ही अच्छे ढंग से टैली के द्वारा मैनेज किया जा सकता है। और Tally Prime आ जाने से बहुत ही यूजर फ्रेंडली हो गया और इसमें सारे काम बहुत ही स्मूथ, बहुत ही आसान तरीके से हो जाते हैं। टैली में जो गो टू का ऑप्शन आ गया है, इसके द्वारा आप कभी भी कोई भी रिपोर्ट प्राप्त कर सकते हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है गाइस। तो चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें। चलते हैं computer स्क्रीन पर और Tally Prime को हम स्टेप बाय स्टेप सीखते हैं। आज हम Tally Prime के फर्स्ट विंडो का इंफॉर्मेशन लेते हैं, उसके पार्ट्स को समझते हैं। तो चलिए चलते हैं computer स्क्रीन पर और देखते हैं प्राइम है क्या और उसके बारे में समझते हैं।
गाइस, तो हम आ चुके हैं computer स्क्रीन पर। जैसा कि देख पा रहे हैं आपका computer का जो मेन विंडो है आपके सामने प्रदर्शित हो रहा है। गाइस आप देखें डेस्कटॉप आइकन्स में तो यहाँ Tally Prime सॉफ्टवेयर पहले से इंस्टॉल्ड है यहाँ पर, बट हम आपको जीरो लेवल से इसको बताएंगे आपको टैली कैसे इंस्टॉल करना है अपने computer में, उस, उसके स्टेप्स हम क्लियर करेंगे आपके लिए। तो आप देख पा रहे हैं हमारे डेस्कटॉप पर ही सेटअप रखा हुआ है। सेटअप क्या होता है, किसी भी एप्लीकेशन को अपने computer में यदि आपको यूज़ करना है तो उसका जो डॉट ई एक्स ई फाइल होती है, उसका जो सेटअप एप्लीकेशन सेटअप होता है, उस सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करना पड़ता है computer में, फिर हम उस एप्लीकेशन को यूज़ कर पाते हैं। तो गाइस सेटअप पर हम डबल क्लिक करते हैं यहाँ से, तो आपके सामने वो डायलॉग आ जाएगा जिसके द्वारा हम इंस्टॉलेशन को, चूंकि ये डायलॉग इसलिए आ रहा है आपके सामने because पहले से टैली का सॉफ्टवेयर इसमें इंस्टॉल्ड है। अगर आपके पास कोई भी पुराना वर्जन इंस्टॉल्ड है या न्यू वर्जन इंस्टॉल्ड है, आप कुछ नया करना चाहते हैं, अपग्रेड करना चाहते हैं, तो इस तरह से आता है। आप देख पा रहे हैं इसमें tallyerp9 भी है, Tally Prime है 1.1 और Tally Prime का 3.0.1 लेटेस्ट वर्जन भी इंस्टॉल्ड है। गाइज अगर आपको अपग्रेड करना है या स्टेप्स को हमें जानना है तो हम यहाँ इंस्टॉल नाउ पर न्यू पर क्लिक कर लेंगे। आपके सामने डायलॉग बॉक्स आ जाएगा जिसमें ये कह रहा है, आपको ये सूचना भी दे रहा है कि एप्लीकेशन जो है वो Tally Prime नाम से है, इसका रिलीज कौन सा है 3.0.1 है। एप्लीकेशन जहां पर स्टोर होगा आपका इंस्टॉल्ड होने के बाद उसका कंप्लीट पाथ क्या है, C colon slash program files Tally Prime. अब चूंकि पहले Tally Prime था, फिर Tally Prime 1, फिर Tally Prime 2, जितनी बार हम इसको अपग्रेड करते जाएंगे इस तरह से लिख करके आएगा। यहाँ तीन आपको बटन्स दिख रही हैं जिसमें अगर हमको कुछ भी कॉन्फ़िगरेशन करना है, हम पाथ वगैरह चेंज करना चाहते हैं तो हम कॉन्फ़िगर करें, मोर एक्शंस पर जा करके हम चेंज कर सकते हैं कुछ भी और एक्स्ट्रा अगर हम करना चाहते हैं और इंस्टॉल करना चाहते हैं तो इंस्टॉल बटन पर हम क्लिक करेंगे और आपके सामने टैली का जो लेटेस्ट वर्जन होगा, जो अपग्रेडेड वर्जन होगा, वो इंस्टॉल्ड होकर के आ जाएगा। इस तरह से आप कर पाएंगे। अगर आप पुराने वर्जन की बात करें tallyerp9, अगर वो पहले से इंस्टॉल्ड है तो उसमें आप सेम वर्जन आप इंस्टॉल करते तो शायद वो नहीं लेता, बट यहाँ Tally Prime आप जितनी बार भी देखिए सेम वर्जन ही मैंने दो बार इंस्टॉल करा यहाँ पर। तो इस तरह से इंस्टॉल होने के बाद हम एस स्टार्ट Tally Prime पर क्लिक कर देंगे और Tally Prime का जो विंडो होगा, मेन विंडो होगा, आपके सामने ओपन होकर के आ जाएगा। जैसा कि आप देख पा रहे हैं Tally Prime का ये लोगो आपके सामने ब्लिंक कर रहा है और tallyerp9 से Tally Prime में जो ओपन स्टार्टअप है वो चेंज है एकदम। तो आप देख पा रहे हैं हमारे सामने स्क्रीन पर लाइसेंस करके एक डायलॉग आ गया है।
जैसा कि Tally ERP9 में स्टार्टअप करके एक डायलॉग आता था, Tally Prime को अगर आपको पढ़ना है तो हमारे इस चैनल पर कंप्लीट कोर्स अवेलेबल है, स्टेप बाय स्टेप आप वहां से जाकर के पढ़ सकते हैं। जैसे कोई भी व्यक्ति टैली पढ़ना चाह रहा है और उसका बैकग्राउंड या उसकी जो पढ़ाई है वो कॉमर्स से नहीं है, उसने बीकॉम वगैरह नहीं किया हुआ है या नाइन टेंथ में उसने कॉमर्स नहीं लिया हुआ था, तो भी टैली को पढ़ने के लिए जो अकाउंट का सेक्शन होता है, अकाउंट का बेसिक्स होता है, वो मैंने Tally ERP9 के कोर्स में कंप्लीट बताया हुआ है। टैली की टोटल हिस्ट्री बताई हुई है, तो उन वीडियोस को आप जरूर देख लेंगे, because मैं यहाँ स्टेप बाय स्टेप प्रैक्टिकली बताता चलूँगा। और अगर आप ERP9 को देखने के बाद प्राइम करेंगे तो आपको टैली में बहुत अच्छा ज्ञान हो पाएगा। तो गाइज आप देख पा रहे हैं लाइसेंस नाम का एक डायलॉग आ गया है, जिसमें फर्स्ट आपका है कंटिन्यू इन एजुकेशनल मोड, जिस मोड में आप लाइसेंस लेना चाहते हैं। अगर आप एजुकेशनल सेक्टर में हैं तो आप एजुकेशनल मोड में आप उसका लाइसेंस लीजिए। अगर आप ऑनलाइन वर्क करना चाहते हैं, नेटवर्क डॉट नेट यूज़ करना चाहते हैं, तो ये लाइसेंस फ्रॉम नेटवर्क आप यहाँ से ले सकते हैं। जैसे रेंटल वगैरह भी लेना है तो हम यहाँ से कर सकते हैं। अगर एक्टिवेट पहले से है तो रीएक्टिवेट एग्जिटिंग लाइसेंस, जो पहले का लाइसेंस है उसको रिन्यू कर सकते हैं, रीएक्टिवेट कर सकते हैं आप। अगर आप न्यू लाइसेंस परचेज किए हुए हैं तो आप यहाँ से एक्टिवेशन कर सकते हैं। तो जिस भी वे में आपको स्टार्ट करना है आपको Tally Prime, उस बटन पर आप क्लिक करेंगे। तो हम चलते हैं एजुकेशन में हम हैं तो हम कंटिन्यू एजुकेशनल मोड पर क्लिक करते हैं। अब आपके सामने टैली का मेन विंडो ओपन होकर के आएगा। उससे पहले टैली में यदि हम पहली बार Tally Prime को यूज़ कर रहे हैं तो हमारे सामने Tally Prime ओपन होते ही कंपनी को क्रिएट करने के लिए मांगता है, जैसा कि आपके सामने ये डायलॉग आ गया है। पहले से इसमें कुछ कंपनियां बनी हुई हैं जो हमने माइग्रेट करके लिया हुआ है। सो चूंकि पुराने वर्जन में था, इसमें न्यू में हमने इसको माइग्रेट कर लिया है, तो यहाँ पर आपको कंपनी शो कर रही है। यदि आप फर्स्ट टाइम टैली को यूज करने जा रहे हैं तो सबसे पहले आपको क्रिएट कंपनी करना होगा और एक नई कंपनी बनानी होगी, बिकॉज जो टैली सॉफ्टवेयर है वो किसी भी स्मॉल साइज या मीडियम साइज के बिजनेस को कंप्लीट मैनेज करता है। उस बिजनेस में जितने भी लेजर्स हैं, वाउचर्स हैं, इन्वेंट्रीज होती हैं, टैक्सेशन रिलेटेड वर्क्स हैं, पेरोल रिलेटेड वर्क है, टोटल वर्क सारी रिपोर्ट्स को ये जनरेट करता है, टोटल वर्क करता है टैली। एक सीए का जो टोटल वर्क होता है वो टैली से मैक्सिमम हम कर लेते हैं। तो गाइस कंपनी के अंतर्गत हम टैली सॉफ्टवेयर को यूज करते हैं, तो सबसे पहले कंपनी का होना जरूरी है। सो क्रिएट कंपनी ऑप्शन आपके सामने शो करता है, यहाँ से एक कंपनी आप क्रिएट कर सकते हैं। क्योंकि हमें आपको कंपनी का पार्ट ऑफ विंडो बताना है, अभी कंपनी क्रिएशन हम आपको बाद में बताएंगे। तो हम चलते हैं बनी हुई कंपनी में लॉगिन कर जाते हैं। इस तरह से आपके सामने टैली का जो मेन विंडो आपके सामने प्रदर्शित हो गया है। गाइज आप देखेंगे टैली के टॉप लेफ्ट कॉर्नर पे Tally Prime EDU शो कर रहा है। मींस जो Tally Prime का लाइसेंस परचेज किया गया है, लिया गया है, वो एजुकेशनल मोड में है। नेक्स्ट आप मैनेज देख रहे हैं और मैनेज के अंतर्गत कई सारे ऑप्शंस आपको दिख रहे हैं। हम स्टेप बाय स्टेप सबके बारे में आपको बताते हैं। तो सबसे ऊपर हम इस पट्टी के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। जो पट्टी आपकी टाइटल बार कही जाती है, किसी भी एप्लीकेशन का शीर्षक जहां पर प्रदर्शित होता है उस पट्टी को हम टाइटल बार कहते हैं। और टाइटल बार का जो एक डिफॉल्ट परिचय है, उसको पहचानने का जो एक तरीका होता है, उसके लेफ्ट कॉर्नर पे उस एप्लीकेशन का आइकन होता है और उसका डॉक्यूमेंट का नेम होता है। तो यहाँ पर आपको Tally Prime एजुकेशनल मोड करके ये सॉफ्टवेयर का नेम आ रहा है, इस एप्लीकेशन का नेम आ रहा है। और राइट कॉर्नर पे आपको कंट्रोल टूल्स मिल रहे हैं जो minimise, maximise, restore and close करके हैं। आप देख पा रहे हैं हम कीबोर्ड से alt plus space bar press करते हैं तो एक कंट्रोल मेनू बॉक्स आ जाता है, जिसके द्वारा अपने इस एप्लीकेशन पर आप कंट्रोल कर सकते हैं, जिसमें आप रिस्टोर, मूव, साइज इसकी इसको मूव कर सकते हैं, ड्रैग कर सकते हैं, साइज इसका छोटा बड़ा आप कर सकते हैं, मिनिमाइज कर सकते हैं, मैक्सिमाइज कर सकते हैं। अगर हमें मूव करना है, अभी मूव और साइज हाईलाइट नहीं है, चूंकि रिस्टोर जब करेंगे विंडो को तो हम मूवमेंट कर सकते हैं। यहाँ अल्ट स्पेस बार करके हम मूव पर क्लिक करेंगे और अपने एप्लीकेशन विंडो को, इस टैली की विंडो को हम मूव कर पाएंगे इस तरह से। जहां पर हमें इसको रखना होता है, पॉइंट करना होता है, वहां पर हम एंटर प्रेस करते हैं, फिर हम अल्ट स्पेस बार करते हैं और इसकी रिसाइजिंग करना चाहते हैं तो फिर हम एंटर सेलेक्ट करेंगे और हम इसको हम साइज रिसाइज कर सकते हैं, साइज की कम ज़्यादा कर सकते हैं, रिस्टोर साइज हम बना सकते हैं यहाँ से, और फिर हम एंटर कर देंगे तो वहाँ पर वो एक्सेप्ट हो जाता है। अल्ट स्पेस बार हम फिर से प्रेस करते हैं और यहाँ से इसको मिनिमाइज करना चाहते हैं तो हम मिनिमाइज कर पाएंगे। अल्ट टैब कर देंगे तो हमारे सामने Tally Prime ओपन होकर के आ जाएगा। अगर फिर हम अल्ट स्पेस बार करते हैं और मैक्सिमाइज पर क्लिक करते हैं, या जो आप देख पा रहे होंगे कैरेक्टर के नीचे एक अंडरलाइन है, अगर उस अंडरलाइन किए हुए कैरेक्टर को हम प्रेस कर दें तो डायरेक्टली हमारा वो शॉर्टकट की तरह उसका बिहेवियर होता है और स्मार्ट तरीके से हमारा वो मिनिमाइज, मैक्सिमाइज, रिस्टोर, क्लोज ये सब हो जाएगा। इस तरह से हम कंट्रोल मेनू बॉक्स के माध्यम से अपने टैली के विंडो पर कंट्रोल कर सकते हैं। तो ये लेफ्ट कॉर्नर पे control menu box and right corner control tools होता है, जिसे हम टाइटल बार कहते हैं, जिस पट्टी पर आपका टाइटल शो करता है। आप देखें मैनेज के अंतर्गत यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शंस लिखे मिल रहे हैं, इसे हम मेन्यू भी कह सकते हैं। आप देख रहे हैं के लिखा हुआ, उसके नीचे एक अंडरलाइन दी गई है। अंडरलाइन अगर किसी कैरेक्टर के नीचे एक सिंगल अंडरलाइन है तो वो अल्ट कहा जाता है। अल्ट के साथ यदि हम के प्रेस करते हैं तो कंपनी का मेन्यू जो है, कंपनी नेम से मेन्यू है, उसके ऑप्शंस ड्रॉप डाउन लिस्ट में शो कर जाते हैं। इस तरह से हम अल्ट वाई या अल्ट जेड या अल्ट जी करके गो टू कर सकते हैं, अल्ट ओ करके इंपोर्ट पर जा सकते हैं, एक्सपोर्ट करना है तो अल्ट ई करके हम उसके ऑप्शंस को यूज़ कर सकते हैं, ईमेल करना है तो अल्ट एम करके हम जा सकते हैं, प्रिंट करना है तो अल्ट पी कर सकते हैं, अगर हेल्प लेना है तो एफ वन करके हम हेल्प का ड्रॉप डाउन लिस्ट या मेन्यू लिस्ट हम प्रेजेंट कर सकते हैं। अब हम नीचे आ जाते हैं, आप देख पा रहे हैं गेटवे ऑफ टैली, आपको यहाँ लिखा मिल रहा है गेटवे ऑफ टैली, और गेटवे ऑफ टैली को टू पार्ट में डिवाइड किया गया है। आप देखेंगे लेफ्ट साइड में आपको यहाँ करेंट पीरियड, ये करेंट पीरियड क्या होता है, जो एक कंपनी का जो फाइनेंशियल ईयर होता है, फाइनेंशियल वित्तीय वर्ष जिसे हम कहते हैं, जो वन अप्रैल से लेकर के इकतीस मार्च तक का पीरियड होता है उसे हम फाइनेंशियल ईयर कहते हैं। ये हर साल जो मार्च महीना होता है वो कंपनी का क्लोजिंग मंथ कहा जाता है, अप्रैल मंथ जो होता है वो ओपनिंग मंथ कहा जाता है। तो फाइनेंशियल ईयर के लिए अप्रैल वन अप्रैल टू थर्टी वन मार्च ये आपका एक फाइनेंशियल ईयर कहा जाता है, जो एक बिजनेस का वन ईयर का पीरियड कहा जाता है। और करेंट डेट, जिस डेट से आप वाउचर स्टार्ट करते हैं, जिस दिन से आप लेन देन करना स्टार्ट करते हैं, वो आपका करेंट डेट होता है। आप देखें नेम ऑफ कंपनी, यहाँ जो भी कंपनी आपकी ओपन होगी वो कंपनी शो करेगी। एक से ज़्यादा कंपनियां भी यहाँ शो करती हैं, बट जो एक्टिव कंपनी होती है वो सबसे टॉप पर होती है और वो डार्क होती है, मतलब हाईलाइट होती है। और इस पर जो लास्ट वाउचर किया गया होता है उसकी एंट्री जिस डेट को की गई होती है वो लास्ट एंट्री यहाँ पर शो करता है। और राइट साइड में आप देखेंगे गेटवे ऑफ टैली का मेन मेन्यू आपके सामने प्रेजेंट है, जिसके अंतर्गत हम टैली के वो सारे काम कर पाते हैं जिनकी हमें आवश्यकता होती है, जिसके द्वारा हम एक बिजनेस को कम्प्लीटली मैनेज कर लेते हैं। इसमें स्टेप्स आप देख ले रहे हैं, जैसे मास्टर्स है तो टोटल मास्टर वर्क हम यहाँ करते हैं। Tally ERP9 में यदि आप देखते हैं तो मास्टर्स के अंतर्गत आपको account info, inventory info, payroll info, इस तरह से आपको इन्फो करके ऑप्शन मिलता था, जहां से हम जा करके अपना लेजर या स्टॉक या एम्प्लॉयज डिटेल, ये सारा कुछ हम वहां से तैयार करते थे, मास्टर्स वहां से क्रिएट करते थे। अब यहाँ क्रिएट ऑप्शन के द्वारा हम टोटल क्रिएशन कर सकते हैं, चाहे वो अकाउंटिंग मास्टर हो, इन्वेंट्री मास्टर हो, पेरोल मास्टर हो, स्टेटरी मास्टर हो, हम यहाँ से टोटल वर्क एक साथ ही कर सकते हैं। सभी को अल्टर कर सकते हैं यहाँ से जाकर के, चाहे वो अकाउंटिंग मास्टर से अल्ट्रेशन हो, इन्वेंट्री से अल्ट्रेशन हो, अदरवाइज और भी मास्टर्स को आपको अल्टर करना है तो हम डायरेक्टली अल्टर से जा सकते हैं। डिस्प्ले करने का वर्क हम चार्ट ऑफ अकाउंट से करते हैं। नेक्स्ट आप देख रहे हैं ट्रांजेक्शन्स। ट्रांजेक्शन्स में वाउचर्स आ जाता है। अगर आप Tally ERP9 की बात करेंगे, Tally ERP9 को अगर आपको पढ़ना है तो हमारे चैनल पर Tally ERP9 का total course, complete course step by step आपको मिल जाएगा, जहां से आपको अगर आपको जर्नल एंट्रीज नहीं आ रही, आपको अकाउंट्स के बारे में नहीं मालूम, अकाउंटिंग क्या होता है, अकाउंटिंग सिस्टम क्या होता है, इन सब का नॉलेज लेना है, हिस्ट्री ऑफ टैली का ज्ञान आपको प्राप्त करना है, तो टोटल वर्क अकाउंट्स क्या होते हैं, गोल्डन रूल्स क्या होते हैं, उनके बारे में हम डिस्कस आगे करेंगे इसमें। और टोटल आपको डीपली जानना है तो हमारा जो Tally ERP9 का वीडियो है उसका जो टोटल कोर्स पैकेज है वहां से आप जा करके देख लें, उसका कोई भी चार्ज नहीं है, उसे आप देखते हैं तो आप टैली में बहुत अच्छा कर पाएंगे। तो यहाँ पर वाउचर्स, केवल वाउचर्स शो कर रहा है और यहीं पर आपको डे बुक रिपोर्ट भी मिल जाएगी। डायरेक्ट वाउचर करने के बाद डे बुक कर लेते हैं, यहाँ से हम जाकर के चेक कर लेते हैं डे बुक को, जो कि Tally ERP9 में आपको डिस्प्ले में जाकर के डे बुक मिलता था। यूटिलिटीज में आपको बैंकिंग मिलेगा, tally dot E R P nine में आपको यूटिलिटीज में बैंकिंग और इंपोर्ट ऑप्शन मिलता था, बट यहाँ इंपोर्ट को आपके मेनू ऑप्शंस में सबमिट कर दिया गया है और यूटिलिटीज में बैंकिंग को केवल रखा गया है। रिपोर्ट्स हम देखना चाहते हैं, तो चाहे बैलेंस शीट चेक करना हो, प्रॉफिट एंड लॉस चेक करना हो, स्टॉक समरी, रेशियो एनालिसिस, या हम जो भी वर्क किए हुए हैं उसका स्टेप बाय स्टेप रिपोर्ट जानना है हमें, तो डिस्प्ले मोर रिपोर्ट्स में जाकर के हम टोटल रिपोर्ट को चेक कर सकते हैं। आप राइट साइड में देखेंगे तो आपके सामने एक पट्टी दिख रही है जिसे हम बटन बार कहते हैं। यहाँ जैसी विंडो आपके सामने ओपन होगी उस विंडो का आपको शॉर्टकट्स यहाँ मिलेगा। हमने Tally Prime की लास्ट वीडियो, जो लास्ट में मैंने जो वीडियो दिया है, पहली वीडियो है Tally Prime playlist के अंतर्गत, वो हमारा कंप्लीट शॉर्टकट्स का वीडियो है, तो उसे आप जरूर देख लें। Tally Prime का कंप्लीट शॉर्टकट्स उसमें अवेलेबल है, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट शॉर्टकट है और मैक्सिमम शॉर्टकट को उसमें कवर किया है। एक ही वीडियो में आप टोटल शॉर्टकट्स का नॉलेज आपको हो पावेगा, क्योंकि क्योंकि टैली में जैसे जैसे विंडो चेंज होता जाता है, अलग अलग विंडो के लिए अलग अलग टाइप के शॉर्टकट्स होते हैं। कुछ शॉर्टकट्स रिपीट भी होते हैं, बट वो विंडो के अकॉर्डिंग होते हैं, तो उसको आप जरूर जाकर के वीडियो को देख लेंगे। तो ये आपका बटन बार है और सबसे नीचे एक पट्टी होती है जिसे हम टास्क बार कहते हैं, जो कि आपको हर एक एप्लीकेशन में देखने को मिलता है मैक्सिमम। तो एक बार हम ऐसे चेक कर लेंगे। सबसे ऊपर टाइटल बार, टाइटल बार के लेफ्ट कॉर्नर पर आपको Tally Prime एजुकेशनल मोड का एक सिंबल मिल रहा है, लिख के आ रहा है आपको। मैनेज के अंतर्गत आपको ऑप्शंस मिल रहे हैं, मेनू ऑप्शंस, और राइट साइड में आपको बटन बार मिल रहा है। गेटवे ऑफ टैली के जो मेन मेन्यू है, गेटवे ऑफ टैली को टू पार्ट में डिवाइड किया गया है। लिस्ट ऑफ कंपनी डिटेल, जहां करंट पीरियड, करंट डेट और कंपनी का नेम शो हो रहा है, और, और गेटवे ऑफ टैली का जो राइट साइड का एरिया है वो टैली गेटवे ऑफ टैली का मेन मेन्यू है, जिसके अंतर्गत हम जाकर के टैली में वर्क करते हैं। तो ये है आपका पार्ट ऑफ विंडो। हम मेन्यूज के बारे में और कंपनी के बारे में हम नेक्स्ट डे देखेंगे, समझेंगे एक एक के बारे में क्या यूज है इसका, तो हम जानेंगे।
तो गाइज आज के लिए बस इतना, मिलते हैं नेक्स्ट डे और एक नई वीडियो के साथ जो कि Tally Prime में कंपनी कैसे क्रिएट करते हैं उसको हम कंप्लीटली देखेंगे। Tally Prime के विंडो में मेन्यू ऑप्शंस को हम समझेंगे, उसके बारे में जानेंगे। तो गाइज हमारे चैनल पर आपको ये Tally Prime का जो Complete Course मिलने वाला है, इसमें स्टेप बाय स्टेप वीडियोस आपको मिलेंगी और वो वीडियो आपको टोटल कंप्लीट देखना है, तभी आपको कंप्लीट नॉलेज हो पाएगा, तभी आप एक अच्छे अकाउंटेंट बन पाएंगे। तो गाइज चैनल पर नए हैं तो आप सब्सक्राइब जरूर कर लें। मेरी वीडियो अच्छी लग रही हो, नॉलेजेबल लग रही हो तो आप इसको लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के पास शेयर करना ना भूलें। तो गाइज मिलते हैं नई वीडियो के साथ नेक्स्ट डे, तब तक के लिए थैंक यू, जय हिंद।